हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Manappuram Finance की। Manappuram Finance जो ऊपर के लेवल से अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है और एक ऐसे लेवल के ऊपर खड़ा है, अगर उसको ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है काफ़ी वीक हो सकता है और काफ़ी नीचे भी जा सकता है। तो काफ़ी लोग इसके अंदर ट्रेड भी करते हैं, इन्वेस्ट भी उन्होंने किया हुआ है, नाम अच्छा खासा रिनाउंड है, बट लेवल्स हमें जानने जरूरी हैं कि किस टाइप के टेक्निकल पैरामीटर्स के ऊपर ये स्टॉक जो है काम कर रहा है। तो देखिए, हमने जो चार्ट लगा रखा है यहाँ पे मंथली चार्ट लगा रखा है और काफ़ी पुराने लेवल्स आप यहाँ पर देखेंगे जो ये फॉलो करता हुआ नजर आ रहा है। आप देखिए 2010 के लेवल के आसपास हम इसके अंदर लगा रखे हैं 2010 के, और वहीं से देखिए ये जो चार्ट लाइंस हैं, अगर आप इसमें इन्वेस्ट करते हैं, ट्रेड करते हैं, अगर एक बार इस पूरे चार्ट पैटर्न को आप समझ गए तो आपके लिए ईजी होगा इसके अंदर ट्रेड करना या इन्वेस्ट करना। तो आप देखिए सबसे ऊपर की लाइन, ये जो लाइन है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह यहाँ पर भी इसने स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस किया था। मल्टी ईयर्स के बाद यहाँ पर स्टॉक पहुँचा, फिर अगेन जो है इसने यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया और यहाँ पर फिर रेजिस्टेंस फेस किया इसी लाइन के ऊपर। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लाइन इसकी बनी हुई है और इसको ये ब्रेकआउट नहीं कर पाया। जब स्टॉक, अ, यहाँ से ऊपर की तरफ गया, इससे रजिस्ट हुआ, तो सेकंड जो लाइन थी ये वाली लाइन है। यहाँ पर आप देखिए कि इस टाइप से स्टॉक जो है जब भी नीचे से ऊपर की तरफ जाता है तो मल्टीपल टाइम इसके ऊपर सपोर्ट भी लिया है और रजिस्ट भी किया है। तो यहाँ पर देखिए मल्टीपल टाइम यहाँ पर, अ, स्टॉक ने इस सेकंड लाइन के ऊपर रेजिस्टेंस फेस करता हुआ नजर आया। तो आप देखेंगे तीसरी लाइन जो बनती है, अ, मंथली चार्ट के ऊपर, वो बनती है ये वाली लाइन। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग लाइन थी जिसको अभी तक क्लोजिंग बेस के ऊपर इस स्टॉक ने नहीं तोड़ा था, बट अब स्टॉक जो है इससे भी नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो ये तीन लाइन है, मंथली चार्ट है, आपको ये लगा के अपने उसके अंदर रखना है। इस लाइन के ऊपर हमेशा स्टॉक ने, अ, जो है 2010 से लेकर अब तक सपोर्ट लिया और इसको कभी भी ब्रेक नहीं किया। आप देखेंगे मल्टीपल टाइम इस स्टॉक इसके आसपास आया है, बट इसको इसने ब्रेक नहीं किया है क्लोजिंग बेस पे। और जब भी स्टॉक यहाँ से इस लेवल पर आता है तो यहीं से बाउंस बैक करता है, इस लाइन के आसपास रेजिस्टेंस जरूर फेस करता है, बट इसको जब ब्रेक करता है तो ऊपर वाली लाइन के आसपास जाता हुआ नजर आता है। अब स्टॉक जो है आप देखेंगे थोड़ा सा क्लोज अगर हम करें तो, अ, इस वाली लाइन के नीचे, अ, ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है। आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर जो है इस वाली लाइन के नीचे स्टॉक ऑलरेडी आ चुका है इस वाली कैंडल के साथ, और इसके नीचे ही अभी बना हुआ है। अगर आरएसआई की बात करें तो 43 के आसपास की है, जो कि मंथली, अ, चार्ट के ऊपर काफ़ी वीक, अ, स्ट्रेंथ को शो करती है कि स्ट्रेंथ इसकी काफ़ी कम होती जा रही है। अब वीकली चार्ट के ऊपर देखें तो इस टाइप से ये सभी ट्रेंड लाइंस आपको यहाँ पर नजर आएंगी, और इसके अंदर आप देखेंगे दो चीज़, अ, काफ़ी मेन है। <clears throat> एक तो, अ, ये वाली जो लाइन है ये आप देख सकते हैं, एक, अ, लगातार ऊपर के लेवल से जब स्टॉक गिरना स्टार्ट हुआ यहाँ पर रेजिस्टेंस के बाद, तो इसको ये कभी भी ब्रेक नहीं कर पाया और इसके ऊपर, अ, नहीं आ पाया। तो यहाँ पर जो है अगर इसके ऊपर आता तो यहाँ पर जो स्टॉक है ऊपर जाता हुआ नज़र आ सकता था, बट इसको ये ब्रेक नहीं कर पाया। अब देखिए जो, अ, मल्टी ईयर्स की जो लाइन थी, जो सपोर्ट लाइन थी, उसके नीचे स्टॉक जो है ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ये जो लाइन है मल्टी ईयर्स की लाइन थी, अब स्टॉक जो है इसके ऊपर काम कर रहा है इसके <clears throat> नीचे। और ये जो नई लाइन है इसने नई लाइन ड्रॉ की है, और ये जो लाइन है आप देख सकते हैं वीकली कैंडल के ऊपर आप देखेंगे काफ़ी हफ्तों की कैंडल्स ये इसके ऊपर बनी हुई हैं। तो अब यहाँ पर सपोर्ट लेना इसने स्टार्ट किया है, जो कि लेवल सबसे पहला बनता है।
ऑलमोस्ट एक सौ तेरह रुपये, एक सौ चौदह रुपये के आसपास का। अगर उसको ब्रेक करके ये स्टॉक इसके भी नीचे आता है तो आप समझ लीजिए काफ़ी ज़्यादा वीक होता हुआ नजर आएगा। इसके अंदर से फिर निकलने में ही भलाई रहेगी, क्योंकि जब ये इसके अंदर कोई स्ट्रेंथ आए तभी इसके अंदर पैसा लगाइए। अभी इसको एवरेज करके भी फ़ायदा नहीं नज़र आता है, क्योंकि आप देखिए इस लाइन के ऊपर ये स्टॉक, अ, काफ़ी वीक से इस लाइन के आसपास जरूर गया है, बट क्लोजिंग बेस पे इस पे क्लोज नहीं कर पाया है। जब इस लाइन के ऊपर ये क्लोजिंग देना स्टार्ट करेगा तब आप इसके अंदर पैसा लगा सकते हैं। जब क्लोजिंग आनी स्टार्ट होगी इसके ऊपर, आप जाने से मतलब नहीं है, जब वीकली कैंडल इसके ऊपर क्लोज होना स्टार्ट होगा यानी एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस के लेवल के ऊपर, तभी इसके अंदर पैसा लगा के फ़ायदा है। और अगर नीचे के लेवल ये एक सौ बारह, एक सौ तेरह रुपये के आसपास को ब्रेक कर देता है तो ये स्टॉक एक सौ एक, एक सौ दो रुपये के आसपास भी जाता हुआ नजर आ सकता है। इन लेवल्स के ऊपर आपको नजर रखना जरूरी है अगर आप इसमें ट्रेड कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। वीकली आरएसआई भी यहाँ पर काफ़ी कमजोर है, 32 के आसपास, कोई भी स्ट्रेंथ इसके अंदर नजर नहीं आती है। अगर डेली चार्ट पे देखेंगे तो <clears throat> जैसे मैंने बताया इन दो लाइन्स के बीच में अब स्टॉक जो है स्टक होता हुआ नजर आ रहा है। नीचे के लेवल एक सौ चौदह पंद्रह के आसपास और ऊपर के लेवल एक सौ चौबीस पच्चीस के आसपास ये स्टॉक जो है एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। अगर यहाँ से ऊपर की तरफ निकलता है तो अच्छा मोमेंटम पकड़ सकता है एक सौ चौबीस पच्चीस से ऊपर, और अगर इससे नीचे जाता है एक सौ चौदह, एक सौ तेरह से नीचे तो एक सौ एक रुपये के लेवल भी दिखाता हुआ नजर आ सकता है। तो इन, अ, लाइन्स के ऊपर नजर रखिए, जब तक स्ट्रेंथ नहीं आती इसके अंदर आप सिर्फ ट्रेड कीजिए, इन्वेस्टमेंट का नजरिया मत बनाइए। Thank you, धन्यवाद।